नमस्कार दोस्तों, anokharockstar में आपका एक बार फिर से स्वागत है। भारत की सबसे महत्वपूर्ण ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन रक्सौल से कुछ दिनों में होने वाला है। तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे, आखिर वो रूट कौन सा होगा और कहाँ और किस स्टेशन के बीच में चलेगी और इस ट्रेन का जो है तमाम जो तैयारियाँ क्या चल रहा है उसके बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि सातवां महीना में एक खबर आया था कि सहरसा, दरभंगा या रक्सौल से नरकटियागंज होकर वंदे भारत चलाने की तैयारी चल रही है। तो आप सभी को बता दें कि रक्सौल से जो है हावड़ा के बीच में एक ट्रेन चलती है मिथिला एक्सप्रेस और काफ़ी जो है पसंदीदा लोगों की ट्रेन है, लेकिन इस रूट पर जो है कोई प्रीमियर ट्रेन नहीं है रक्सौल से हावड़ा जाने के लिए। वहीं बात करें तो मुजफ्फरपुर से भी कोई विशेष ट्रेन नहीं है। तो रेलवे ने जो है प्लान बनाया है कि रक्सौल से मुजफ्फरपुर होकर हावड़ा के लिए एक प्रीमियर ट्रेन दिया जाए। तो फिलहाल अगर कोई प्रीमियर ट्रेन चल रही है तो वो वंदे भारत एक्सप्रेस करके ट्रेन चलाई जा रही है। तो आने वाले जनवरी माह में इस ट्रेन का जो है परिचालन शुरू हो सकता है रक्सौल से हावड़ा के बीच में भाया मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, बरौनी के रास्ते। क्योंकि इस रूट पर अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़रूरी है वंदे भारत एक्सप्रेस। अभी तक मुजफ्फरपुर को कोई ट्रेन नहीं मिली है और नेपाल से सटे हुए होने की वजह से रक्सौल से जो है काफ़ी ज़्यादा यात्री मिलेंगे इस ट्रेन को हावड़ा तक जाने के लिए। तो आप सभी को बता दें कि रेलवे जो है पहले तैयारी कर रहा था तो दिल्ली के लिए ट्रेन चलाया जा, लेकिन दिल्ली के लिए कई प्रस्तावित ट्रेन हैं, जैसे अमृत भारत ट्रेन मिली हुई है, दरभंगा से मिली हुई है, मुजफ्फरपुर से मिली है। तो चलिए हम बात करते हैं रूट मैप की। तो मुजफ्फरपुर बापूधाम मोतिहारी के रास्ते ट्रेन जाएगी और लगभग सात सौ के आसपास जो है किलोमीटर तय करेगी यह ट्रेन और प्रतिदिन जो है एक ही रेक को चलाया जाए, एक रेक जाएगी और आएगी। तो 700 किलोमीटर जाने में कोई दिक्कत नहीं होगा इस ट्रेन को और आसानी से यह दूरी जो है तय कर लेगी। अब जो है आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है रक्सौल सुगौली बीच का ये सेक्शन है और रक्सौल सुगौली का बीच का जो सेक्शन या ट्रैक 110 किलोमीटर पर घंटा का हिसाब का ये ट्रैक था, लेकिन इसको जो है अब 160 किलोमीटर पर घंटा के लिए जो है इसको तैयार किया जा रहा है। और रक्सौल से जो है सुगौली के बीच में इस ट्रैक का जो है नवीकरण किया जा रहा और इसका मतलब साफ हो गया है कि इसी रूट पर अब जो है वंदे भारत का जो है परिचालन होगा, क्योंकि ट्रैक बढ़िया रहेगा तभी वंदे भारत ट्रेन का परिचालन हो सकता है। तो पहले जो उम्मीद था कि दिल्ली के लिए ट्रेन मिलेगा रक्सौल से, तो ऐसा अब मुमकिन नहीं होने जा रहा है, क्योंकि कई वंदे भारत एक्सप्रेस का जो है जनवरी में उद्घाटन होने वाला है, उसमें एक वंदे भारत ट्रेन रक्सौल से सीधे जो है हावड़ा के लिए चलेगी और कई अमृत अमृत भारत ट्रेनों का जो है परिचालन होने वाला है, जो एक मुजफ्फरपुर से, एक दरभंगा से, एक सहरसा से होने वाला है। ये ट्रेन जो है दिल्ली के लिए जाएंगी। तो वंदे भारत जो है हावड़ा के लिए चलेगी, अमृत भारत दिल्ली के लिए चलेगी।
और जिसकी तैयारी रेलवे कर रहा है। जनवरी तक जो है यह रेल लाइन कंप्लीट हो जाएगा। पर डे ब्लॉक लिया जा रहा है और रक्सौल सगौली के बीच में इस रेल लाइन का काम किया जा रहा है। पैकिंग वगैरह सारे काम किए जा रहे हैं। सिग्नल वगैरह भी जो है चेंज किए जा रहे हैं। इसके अलावा जितने भी जो है बैरियर लगे हुए हैं लेवल क्रॉसिंग पर ऑटोमेटिक जो है बैरियर सिस्टम का जो है यहाँ पर व्यवस्था किया जा रहा है। इसके अलावा बात करें तो सगौली से लेकर मुजफ्फरपुर तक ये रेल लाइन पहले ही दोहरीकरण कर दिया गया है ताकि ट्रेनों को जो है दिक्कत ना हो सके। तो कुल मिलाकर देखें तो रेलवे जो है तैयारी काफ़ी तेज़ गति में कर रहा है और इस ट्रेन का परिचालन बहुत जल्द होने वाला है। इस ट्रेन के बारे में आपकी क्या राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप क्या सोचते हैं हमारे वीडियो के बारे में ज़रूर यानी बताइएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि अगला अपडेट आपको मिल सके। मिलते हैं हम किसी अन्य वीडियो के साथ, तब।